Hello friends, welcome back to the channel. मैं हूँ sima और आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। और आशा करती हूँ आप सभी दोस्त बहुत ही अच्छे हो। इस आशा के साथ आपकी वीडियो शुरू करती हूँ। तो मेरा जो टॉपिक है आज आपके साथ बात करने का, ये shefflera का प्लांट। ये प्लांट मेरे पास पहले थी लेकिन अभी ये मेरे पास नहीं है। आ, पता नहीं कैसे ये चला गया, तो मैंने ध्यान भी नहीं दिया था। तो बहुत दिनों से सोच रही थी कि इस प्लांट को मैं अपने गार्डन में ऐड करूँगी, लेकिन मैंने इसको नहीं, आ, पता नहीं कैसे ये मुझसे छूट रही है, मैंने नहीं लाई। तो मेरी एक फ्रेंड है जो जो मेरे सब्सक्राइबर भी है, उन्होंने मुझे ये प्लांट गिफ्ट की थी। दस बारह दिन पहले ही इस, इसको गिफ्ट की है और छोटे से पैकेट में लगाया हुआ है। तो मैंने इसको शिफ्ट नहीं की है, किसी भी पॉट पे इसको रिपोर्ट नहीं की है। आज इसको रिपोर्ट करूँगी तो सोचा आपके साथ इसकी वीडियो शेयर कर लूँ। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ इसकी आ, इसको रिपोर्ट करने के बाद आपसे मिलती हूँ और इसके केयर के बारे में फुल डिटेल में बात करूँगी। तो मिलती हूँ आपसे इसको रिपोर्ट करने के बाद। तो फ्रेंड्स मैंने इसको रिपोर्ट कर दिया, वो आपको नहीं दिखाई क्योंकि आ, मैं एक हाथ से आ, वीडियो कर रही हूँ। तो इसके लिए मैंने जो पॉट लिया है वो चौदह इंच का एक प्लास्टिक की पॉट ही लिया है मैंने उसकी। और इसकी जो सॉइल है वो फोर्टी परसेंट gardening सॉइल है, फोर्टी परसेंट मैंने किचन वेस्ट खाद जो बनी है वो लिया है और थोड़ी सी बालू मिट्टी लेके और एक चम्मच मैंने इस पर फंगिसाइड भी मिलाया हुआ था पहले से ही। तो इस तरीके से मैंने इसकी सॉइल रेडी की है। एक बार अगर आप इस प्लांट को अच्छी मिट्टी पे इसको लगा दो तो उतना ज़्यादा फर्टिलाइज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस प्लांट को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है जो सनलाइट की रिक्वायरमेंट है वो पूरी करना। अगर आपने इसको डायरेक्ट सनलाइट पे रख दोगे तो ये प्लांट की जो लीव्स है वो बर्न होने लगती है, अच्छा नहीं चलता, लीव्स की कलर भी अच्छी नहीं आती। और इसको अगर लो लाइट पे रखोगे तो भी इसकी कलर अच्छा नहीं आता और ये लेगी सा हो जाता है। इसलिए इस प्लांट की जो सनलाइट की रिक्वायरमेंट है वो है, इस प्लांट को आप जहाँ ब्राइट सनलाइट पड़ती हो वहाँ आप इस प्लांट को शिफ्ट करो तो आपकी प्लांट अच्छी चलेगी। इंडोर भी बोल, ये प्लांट इंडोर भी आप रख सकते हो, लेकिन सनलाइट के आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जहाँ ब्राइट सनलाइट पड़ती हो, जैसे कि बैल्कनी में पड़ती हो, ब्राइट सनलाइट इनडायरेक्ट नहीं पड़ती हो वहाँ रख सकते हो, विंडो के पास आप रख सकते हो, बारांदा में आप इसको रख सकते हो, बहुत ही अच्छे से ग्रो होती है। आती है उस प्लांट की सॉइल पर मैंने बोल दिया है forty percent gardening soil, forty percent vermi compost या गोबर खाद या फिर किचन वेस्ट खाद भी मिला सकते हो। मैंने यहाँ forty percent gardening soil, forty percent मैंने किचन वेस्ट खाद और थोड़ी सी बालू मिट्टी मिलाई, एक चम्मच फंगिसाइड मिला के, क्योंकि बारिश है फंगस का खतरा ना हो इसलिए फंगिसाइड भी मिलाई। फंगिसाइड नहीं हो तो हल्दी मिला सकती हो। इस तरीके से मिट्टी रेडी करके मैंने इसको लगा दिया। जिस पॉट पे भी लगाते हो ये चल जाती है, छोटा बड़ा उसको उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती क्योंकि ये बहुत ही अच्छी तरीके से अपने आप को ढल लेती है। तो मैंने इसको लगभग चौदह इंच की पॉट पे ही लगाया है क्योंकि मैं मुझे ये थोड़ा बड़ा करना है। इसको अगर आप ग्राउंड पे लगाते हो या फिर कोई बहुत बड़ा पॉट देते हो तो ये एक ट्री का रूप भी ले लेती है।
और फ्रेंड्स, इसको आप कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हो। दूसरी बात है इसकी वाटरिंग। वाटरिंग की तरफ इसको ध्यान देना है आपको। अगर आपने बहुत ज़्यादा वाटरिंग करोगे तो ये प्लांट गल सकती है, इसलिए वाटर आप हमेशा ही एक इन, जैसे कि आप थोड़ी सी उंगली ऐसे लगा के आप देखो कि मिट्टी अगर बहुत ज़्यादा ड्राई है तो ही आप इस पर पानी दो, बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी मत करो इस पर। आती हूँ इस प्लांट की जो खाद है, अगर आपने अच्छी तरीके से इसको मिट्टी बना के आप इसको लगा देते हो तो आपकी जो प्लांट है उसको खाद उतना ज़्यादा नहीं चाहिए। और होते हैं ना कोई कोई प्लांट जिसको आप बहुत ज़्यादा खाद देने की ज़रूरत नहीं होती है, जैसे कि मेरीगोल्ड होती है, जो देसी विन का होती है, उनमें ऐसे ही फ्लावरिंग होती रहती है और अच्छी भी चलती रहती है प्लांट, तो आप उतना ज़्यादा खाद नहीं होती। फिर भी आपको अगर आप इसको बहुत अच्छी इसकी एक इसकी, क्योंकि ये लीफी प्लांट है, तो आप खली का पानी, बारिश में आप खली का पानी बिल्कुल भी मत दो। बारिश ख़त्म होने के बाद आप बारिश जो जो लिक्विड आती है, खली का पानी होती है, उसको आप दे सकते हो। लगभग एक दो महीने में एक बार देने से ही ये अच्छी तरीके से चल जाती है। और फिर फ्रेंड, इस प्लांट को प्रून की ज़रूरत होती है। अगर थोड़ी लेगी लेगी हो जाए तो एक अच्छी शेप देने के लिए आप इस प्लांट को प्रून करते रहो तो बहुत ही अच्छी शेप लेती है ये प्लांट। और ये क्योंकि एक एयर प्योरीफायर प्लांट भी है, तो आप इसकी छोड़ो प्रून करके जो भी जो स्टेम निकलेंगी उन स्टेम को आप अलग-अलग करके लगा दो तो आपकी एक प्लांट से ढेर सारे प्लांट भी निकल जाएंगे और आप इसको इंडोर भी बहुत सारे प्लांट आप रख सकते हो, बहुत सारे प्लांट बना के। तो इस तरीके से अगर आप इसकी देखभाल करोगे तो आपकी प्लांट अच्छी चलेगी भी और आपकी प्लांट बहुत जो एक, एक अच्छा शेप भी लेगी। आती हूँ इस प्लांट की इंसेक्ट पर। मैंने तो अभी तक आ, मेरी जो पहली प्लांट थी उसमें कोई भी इंसेक्ट नहीं था। आप अगर देखते हो तो नीम ऑयल का स्प्रे करते रहो और इस तरीके से ही अगर आप देखभाल करोगे तो आपकी shefflera का जो प्लांट है अच्छी चलेगी और आपको एक बहुत ही अच्छी ग्रीन लुक दे भी दे भी देगी आपके घर को। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे या पसंद आए, लाइक करना, शेयर करना और मेरी वीडियोस को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का, सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे रहिए, खुश रहिए और गार्डनिंग कीजिए। Thank you.